टेंस टेंस एक ऐसा टॉपिक है जिसके थ्रू आप शानदार अंग्रेजी बोल सकते हो, लेकिन आज भी 99% स्टूडेंट के लिए टेंस एक टेंशन बना पड़ा है क्योंकि वो समझ नहीं पाते हैं कि टेंस में कैसे सेंटेंसेस आते हैं, कब कौन से हेल्पिंग वर्ब का यूज़ करना है, कब कौन से मेन वर्ब का यूज़ करना है। इसी चक्कर में वो इंग्लिश बोल नहीं पाते हैं क्योंकि उन्हें समझ में ही नहीं आता है। तो गाइस, अगर आप ये पूरा वीडियो अटेंड करते हो तो ये मेरी गारंटी है कि आप पूरा टेंसेस आज के इस वीडियो में सीख के जाओगे। अगर आप किसी कोर्सेज में किसी कोर्सेज में टेंसेस सीखने की शुरुआत कर रहे हो तो आपको तीन महीना चार महीना लग सकते हैं टेंसेस सीखने में, लेकिन मैं आज ये थर्टी मिनट की वीडियो में आपको पूरा टेंसेस क्लियर करवा दूंगी और मेरी गारंटी भी रहेगी कि आपको समझ में आ जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले है टेंस। टेंस को सीखने से पहले टेंस का मतलब क्या होता है? टेंस का मतलब होता है समय या काल। समय क्या है, मतलब किस समय में हम कौन सा कार्य कर रहे हैं, ये हमें बताता है टेंस। ठीक है, टेंस के तीन समय होते हैं। देखिए, हम जो अपनी ज़िंदगी जी रहे हैं ना, वो तीन समय में जी रहे हैं, या तो प्रेजेंट में जी रहे हैं, या तो पास्ट में, या तो फ्यूचर में। प्रेजेंट यानी कि जो अभी चल रहा है, जैसे मैं आपको पढ़ा रही हूँ, ये प्रेजेंट है, ये हमारा एक समय है प्रेजेंट का। एक पास्ट हो गया, जो पास्ट में हम कुछ काम किए रहते हैं, यानी कि भूतकाल। हम बोलते हैं ना कि पास्ट में वो सब हो गया, वो भूल जाओ। तो पास्ट में, पास्ट भी हमारा एक समय होता है और फ्यूचर आने वाले समय की जो प्लानिंग हम करते हैं वो हमारा फ्यूचर। क्या इसके अलावा भी कोई टाइम होता है? जी बिल्कुल नहीं होता। हमारी जो ज़िंदगी चल रही है इसमें सिर्फ तीन ही टाइम होते हैं, प्रेजेंट का, पास्ट का और फ्यूचर का, और किसी का ज़रूरत नहीं है हमें। अब ये प्रेजेंट के जो होते हैं ना, इसमें भी चार तरह के सेंटेंसेस आ सकते हैं। या तो इनडेफिनेट, यानी कि present tense में हम चार तरह के कार्य करते हैं। एक कार्य करते हैं जो इनडेफिनेट होते हैं, यानी कि अनिश्चित होते हैं, जिनका ना शुरू का पता होता है ना अंत का पता होता है। हमें ये नहीं पता होता है कि ये कब शुरू होगा, कब खत्म होगा, चल रहा है या नहीं चल रहा, हमें कुछ पता नहीं चलता है इनडेफिनेट में। तो एक तरह का कार्य ऐसा होता है। दूसरा कार्य होता है कॉन्टिन्यूअस, यानी कि इसमें ये तो पता होता है कि ये काम कंटिन्यू है, लेकिन कब से शुरू हुआ है, कब खत्म होगा, ये हमें नहीं पता होता है। सिर्फ इतना पता होता है कि कोई कार्य जो है वो कंटिन्यू चल रहा है। और थर्ड होता है परफेक्ट। इसमें हमें ये पता चलता है कि कोई काम परफेक्टली खत्म हो चुका है। हमें हमें ये बात पता चलता है किससे, परफेक्ट में। और परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में हमें ये पता चलता है कि कोई काम परफेक्टली खत्म हुआ है और अभी चल भी रहा है, यानी कि आधा खत्म हो चुका है और अभी ये कंटिन्यू चल भी रहा है। इसीलिए इसका नाम परफेक्ट और कॉन्टिन्यूअस दोनों मिलाकर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस बना है।
यानी कि आप प्रेजेंट की बात कर लो, पास्ट की बात कर लो या फ्यूचर की बात कर लो, इनमें चार ही तरह का कार्य हो सकता है। एक तो इंडेफिनिट जो कि निश्चित नहीं होता है, एक कॉन्टिन्यूस जो कि जारी रहता है, एक परफेक्ट जो कि खत्म हो चुका है परफेक्टली, ओके, और एक होता है परफेक्ट कॉन्टिन्यूस जो कि परफेक्टली खत्म हो चुका है और अभी भी जारी है। यानी कि present indefinite, present continuous, present perfect, present perfect continuous. वैसे ही past indefinite, past continuous, past perfect, past perfect continuous, future indefinite, future continuous, future perfect, future perfect continuous. यानी कि ये तीन टाइप के फोर टाइप है। सिर्फ प्रेजेंट का ये मत समझिएगा, ये प्रेजेंट का तो है ही, पास्ट का भी है और फ्यूचर का भी है। ओके, तो यानी कि टोटल आपको ट्वेल्व टेंसेस सीखने हैं। तो आप ट्वेल्व टेंसेस सीखकर आप सोचोगे इतना ज़्यादा हमें टेंसेस सीखने हैं, तो गाइस नहीं, अगर आप फोर टेंसेस, अगर सिर्फ फोर टेंसेस सीख जाते हो यानी कि आप सारे सेंटेंसेस इजीली फ्रेम कर सकते हो, बिलीव मी। चलिए अब स्टार्ट करते हैं, हम अपने रूल की तरफ बढ़ते हैं। तो सबसे पहले टेंसेस को समझने से पहले ये समझ लीजिए कि टेंसेस में कितने तरह के सेंटेंसेस आप बना सकते हो। तो टेंसेस में आप इतने तरह के सेंटेंस बना सकते हो। एक तो आपका सिंपल सेंटेंस होता है जिसका फॉर्मूला होता है subject, helping verb, verb, object. ये अगर आपको नहीं पता रहेगा तो आप कभी नहीं बना पाओगे। ये सब्जेक्ट क्या है, हेल्पिंग वर्ब क्या है, वर्ब क्या है, ऑब्जेक्ट क्या है, ये समझना है तो मेरी हाँ, जो मैं सिक्सटी ग्रामर रूल की कोर्स करवा रही हूँ ना, उसमें आप समझ सकते हो डेट थ्री की क्लास देखकर। ओके, तो ये समझना, ये हमारा मास्टर फार्मूला है, ये हमारा गोल्डन रूल है, ये आप हमेशा याद रखिएगा। सिंपल हमारे जो कोई भी सेंटेंस आप बनाओ, चाहे टेंसेस के हो, मॉडल्स के हो या कुछ भी हो, सब में आपको फोर टाइप के सेंटेंसेस देखने को मिलेंगे। Simple sentence, negative sentence, interrogative sentence, interrogative negative sentence. Okay, ये चार तरह के सेंटेंसेस। अब बोलोगे मैम चार नहीं छह तरीके के, तो गाइस हाँ छह तरीके का भी सेंटेंस होता है। एक होता है हमारा डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड्स और एक होता है हमारा W H negative interrogative sentence. इतने छह तरीके के हमारे सेंटेंसेस बन सकते हैं। मैंने यहाँ चार तरीके का क्यों लिखा है, तो गाइस अगर आप इंट्रोगेटिव और नेगेटिव इंट्रोगेटिव सीख जाते हो तो ये दोनों आप आराम से बना सकते हो। देखिए फॉर्मूला मैं आपको बता देती हूँ। सिंपल का तो subject, helping verb, verb, object था। नेगेटिव में सब्जेक्ट, हेल्पिंग वर्ब और हेल्पिंग वर्ब और वर्ब, जो हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब है ना, उसके बीच में आपको नॉट का यूज कर देना है। ठीक है, हेल्पिंग वर्ब, नोट, वर्ब, उसके बाद ऑब्जेक्ट। इंट्रोगेटिव में क्या है, हेल्पिंग वर्ब पहले आ जाता है। इंट्रोगेटिव यानी कि प्रश्नवाचक वाक्य, किसी से यस नो वाले क्वेश्चन आप पूछते हो तो हेल्पिंग वर्ब पहले आते हैं, फिर सब्जेक्ट, फिर वर्ब एंड ऑब्जेक्ट। अगर आप डब्ल्यू एच इंट्रोगेटिव की बात करोगे तो कुछ नहीं करना है, सिर्फ यहाँ पे डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड्स का यूज कर देना। तो डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड्स, फिर helping verb, subject, verb, object, हो गया बात खत्म।
नेगेटिव इंट्रोगेटिव में क्या है, हेल्पिंग वर्ब, सब्जेक्ट, उसके बाद नॉट। हमेशा याद रखिएगा ये जो मेन वर्ब होता है ना, ये मेन वर्ब के पहले ही आपका नॉट आते हैं। देखिए नेगेटिव में आप देख सकते हो या इंट्रोगेटिव नेगेटिव में हेल्प जो मेन वर्ब है उसके पहले ही आपका नॉट आता है, ठीक है। तो helping verb, subject, not, verb, object. अगर डब्ल्यू एच इंट्रोगेटिव करोगे तो यहाँ पर सिंपली आपको डब्ल्यू एच यूज कर देना है, डब्ल्यू एच फिर हेल्पिंग वर्ब, फिर सब्जेक्ट, फिर नॉट, फिर वर्ब, फिर ऑब्जेक्ट। हो गया हमारा छह तरह के सेंटेंसेस। और यही छह तरीके के सेंटेंस अगर आप सीख जाते हो तो एक सेंटेंस लेकर आप छह सेंटेंस बना सकते हो। यानी कि सिर्फ एक सेंटेंस लोगे, सिंपल का एक सेंटेंस लोगे तो ये सभी में फ्रेम करोगे तो आप सिक्स तरह के सेंटेंसेस एक बार में सीख सकते हो, ठीक है। अब ये सब्जेक्ट क्या है, ये सब्जेक्ट वो होते हैं जो कोई कार्य करते हैं, ठीक है। मैं पढ़ा रही हूँ तो मैं, मैं क्या हो गई, सब्जेक्ट हो गई, क्योंकि पढ़ाने का कार्य कौन कर रहा है, मैं कर रही हूँ, यानी कि मैं सब्जेक्ट हो गई। आप वीडियो देख रहे हो तो वीडियो देखने का काम कौन कर रहा है, आप कर रहे हैं, यानी कि आप सब्जेक्ट हो गए। तो जो कोई काम करता है वो सब्जेक्ट होता है। हेल्पिंग वर्ब क्या होता है, तो गाइज हेल्पिंग वर्ब ये सारे होते हैं, प्रेजेंट के, पास्ट के, फ्यूचर के क्या क्या हेल्पिंग वर्ब होते हैं। प्रेजेंट के अगर इनडेफिनेट की बात करोगे तो do does आपको लगाने होंगे, कॉन्टिन्यूस की बात करोगे तो is M R लगाने होंगे और परफेक्ट की बात करोगे तो हैज have लगाने होंगे। पास्ट के इनडेफिनेट की बात करोगे तो डिड लगाने होंगे, पास्ट के कॉन्टिन्यूस की बात करोगे तो वॉज वर और पास्ट के परफेक्ट की बात करोगे तो हैड। वैसे फ्यूचर के इनडेफिनेट की बात करोगे तो विल, फ्यूचर के कॉन्टिन्यूस की बात करोगे तो will be और फ्यूचर के परफेक्ट की बात करोगे तो will have. Ma'am बोलोगे मैम परफेक्ट कॉन्टिन्यूस आपने बताया नहीं, तो गाइस जो आपने परफेक्ट में यूज़ किया है ना वही आपका परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में भी यूज़ होता है जी। तो ये चीज़ क्लियर है ना। चलिए अब आगे देखते हैं नेक्स्ट क्या है। अब यहाँ पर सब्जेक्ट और हेल्पिंग वर्ब आपने सीख लिया, तो वर्ब क्या है मैम, वर्ब भी बता दीजिए। तो गाइस वर्ब वे होते हैं जो एक्शन होता है, चलना, खाना पीना, दौड़ना, बैठना, उठना, सोना, रोना धोना, ये सब क्या है, वर्ब है, जो फिजिकली एक्टिविटीज करते हो आप। मैंने वर्ब की क्लास तो काफी बार करवाई है, तो वही है आपका वर्ब। और ऑब्जेक्ट जिस पे कार्य हो रहा है, मैं अंग्रेजी पढ़ा रही हूँ तो मैं पढ़ाने का कार्य किस पे कर रही हूँ, अंग्रेजी पर, तो अंग्रेजी क्या है, ऑब्जेक्ट है। ओके, मतलब जिस पर कार्य का प्रभाव पड़ता है वह हमारा ऑब्जेक्ट कहलाता है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। अब हम अब आ जाते हैं स्ट्रक्चर में। पहले ये स्ट्रक्चर समझ लोगे तो आपका नैया पार हो जाने वाला है। देखिए ही she it name की अगर आप बात करोगे, इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम थर्ड पर्सन सिंगुलर कहते हैं। ही she it name को हम थर्ड पर्सन सिंगुलर कहते हैं। इसके साथ इज, वॉज, हैज, डज आता है। याद रख लीजिएगा जिसके लास्ट में एस आता है, जिसके लास्ट में एस आता है वो लगता है थर्ड पर्सन सिंगुलर के साथ।
सिंगुलर है ना, थर्ड पर्सन सिंगुलर, यानी कि ये सब लगेंगे। हो गया ना याद। अब बचा आई, वी, यू, दे या टू पर्सन हो, Ram and Shyam, Sita and Geeta, Ravi and Rohan, okay. तो टू पर्सन का नाम, एक पर्सन नहीं, प्लूरल होना चाहिए, तो उसके साथ डिड, हैड, विल लगते हैं। अब देखिए और एक कॉन्सेप्ट आप समझ सकते हो, यहाँ पे मैंने हैव नहीं लिखा, यहाँ पर हैव भी होगा, ठीक है, हैव, इनके साथ हैव भी लगता है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं आई की, तो आई थोड़ा सा, थोड़ा ध्यान दीजिएगा, आई के साथ डू लगते हैं, ठीक है, यहाँ पे मैंने डू भी नहीं लिखा, यहाँ डू लगते हैं, ठीक है, डू लगते हैं, वॉज लगते हैं, हैव लगते हैं, उसके बाद आप डिड लगा सकते हो, डिड तो सभी के साथ लगते हैं, विल तो सभी के साथ लगते हैं, हैड तो सभी के साथ लगते हैं, ठीक है। तो याद क्या रखना है, यहाँ तो वॉज आपने जो यूज़ किया ना, ये तो थर्ड पर्सन सिंगुलर के साथ लगते हैं, लेकिन ये आई के साथ भी लगते हैं, ठीक है। तो ये बस इतना कॉन्सेप्ट आपने याद कर लिया। अब हम आते हैं अपने मेन स्ट्रक्चर के आगे, ठीक है। अब तो हम कंटिन्यू करते हैं पहले Present Tense से। यहाँ पे मैंने पूरे डिटेल में चार्ट लिख रखा है, अगर आपने ये चार्ट समझ लिया यानी कि आपने पूरा टेंस समझ लिया। ये चार्ट समझिए, पहले प्रेजेंट की बात करें, फिर पास्ट, उसके बाद फ्यूचर, ओके। प्रेजेंट का इंडेफिनिट यहाँ पर है, continuous, perfect, perfect continuous, okay. Indefinite में क्या है, इंडेफिनिट की हिंदी आइडेंटिफिकेशन होती है ता है, ती है, ते हूँ। मैं जाता हूँ, मैं खाता हूँ, वह दौड़ती है, वह नाचती है, रोहन स्कूल जाता है, यानी कि रोहन स्कूल कब से जाता है, कब से जाएगा, जा रहा है, ये कुछ पता नहीं चलता है। हम सिर्फ इतना अपनी डेली शेड्यूल याद रखिएगा, डेली शेड्यूल, रूटीन वगैरह बताने के लिए हम प्रेजेंट इंडेफिनिट का यूज़ करते हैं, लेकिन इसमें कोई समय नहीं पता चलता है कि कब से शुरू हुआ है, कब तक चलेगा, कब तक चल रहा है या नहीं, ये कुछ पता नहीं चलता है, अनिश्चित होते हैं। वह स्कूल जाता है, मैं पढ़ाती हूँ, मैं पढ़ाती हूँ, मैंने सिर्फ बोला, कब से पढ़ाती हूँ, कब तक पढ़ाऊंगी, नहीं बताया मैंने, ठीक है। तो ये कहलाता है इंडेफिनिट। इसकी हिंदी आइडेंटिफिकेशन होती है ता है, ती है, ते हूँ, ओके। इसका स्ट्रक्चर होता है सब्जेक्ट we one में एस ई एस। इसे और अच्छे से क्लियर करूंगी जब मैं एग्जांपल करवाऊंगी, ठीक है। कॉन्टिन्यूस की बात करोगे तो इसकी हिंदी आइडेंटिफिकेशन होती है रहा है, रही है, जा रहा है, इसमें कोई काम कंटिन्यू, लेकिन कब से शुरू हुआ है, कब तक खत्म होगा इसके बारे में तो पता नहीं होता है, लेकिन इतना पता रहता है कि कोई काम कंटिन्यू चल रहा है।
वह जा रहा है, मैं पढ़ रही हूँ, मैं पढ़ा रही हूँ, वह खेल रहा है, हम लोग पढ़ रहे हैं। ओके, तो कोई काम कंटिन्यू चल रहा है। सब्जेक्ट is M R और वर्ब का फोर्थ फॉर्म लगते हैं, इसमें वर्ब का फोर्थ फॉर्म लगते हैं। जब भी बात करोगे कॉन्टिन्यूअस की, याद रखिएगा, चाहे वो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस हो, पास्ट कॉन्टिन्यूअस हो या फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस हो, जब भी बात करोगे कॉन्टिन्यूअस की, कंटिन्यू चलेगा, यानी कि वर्ब का फोर्थ फॉर्म आएगा ही आएगा। ओके, अब आ जाते हैं परफेक्ट में। परफेक्ट का हिंदी आइडेंटिफिकेशन होता है चुका है, दिया है, लिया है, ली है, दी है, खाया है, पिया है, मतलब कोई काम परफेक्टली खत्म हो चुका है, कोई काम खत्म हो चुका है। ठीक है, प्रेजेंट से ही रिलेट करा, प्रेजेंट में ही कोई काम, मतलब अभी जस्ट कोई काम खत्म हुआ है। मैंने पूछा कि तुमने कमरा साफ किया, मैंने देखा, मैं कमरे में आई, मैंने देखा कि कमरा गीला है, है ना, साफ सफाई होता है, मतलब पोछा लगाया है तो कमरा गीला गीला सा लग रहा है, फ्लोर सारे गीले गीले लग रहे हैं, तो मुझे पता चल रहा है कि ये प्रेजेंट में हुआ है, तो मैंने आपसे पूछा कमरा साफ किया है, आप बोल रहे कम, मैंने कमरा साफ किया है, यानी कि वो फ्लोर अभी गीला है, यानी कि अभी जस्ट वो काम कंप्लीट हुआ है, मैंने कमरा साफ किया है, यानी कि अभी जस्ट काम किया है। तो यहाँ पे हम प्रेजेंट परफेक्ट को बैठाएंगे। अब पास्ट इंडेफिनिट में क्या कंफ्यूजन होती है वो मैं आपको आगे क्लियर करूंगी, ठीक है। तो प्रेजेंट प्रेजेंट परफेक्ट का मतलब हो गया कोई काम परफेक्टली अभी खत्म हुआ है। इसकी इसका हेल्पिंग वर्ब देखिए, इसका structure subject has have V three, perfect है यानी कि वी थ्री आएगा ही आएगा, जहां भी परफेक्टली कोई काम खत्म हो चुका है, हो चुका था, हो चुका होगा, यानी कि प्रेजेंट परफेक्ट, पास्ट परफेक्ट या फ्यूचर परफेक्ट, सब में वर्ब की थर्ड फॉर्म लगेगी ही। परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस का हिंदी आइडेंटिफिकेशन से रहा है, से रही है, वह सुबह से काम कर रहा है, वह रात से सो, वह रात से काम कर रही है, मतलब रात से, यानी कि रात में उसने दस बजे स्टार्ट किया था, अभी आठ बज रहे, आठ बजे तक वो काम कर रही है और अभी भी कंटिन्यू है, ठीक है। से आ जाता है ना, मतलब कोई काम चल रहा है किसी समय से, ओके। तो इसका हेल्पिंग वर्ब देखिए, सब्जेक्ट हैज हैव मैंने बताया था ना, और हैज हैव के साथ इसमें एक वर्ड आ जाता है बिन, उसके बाद वर्ब का फोर्थ फॉर्म। जब भी आप बात करोगे परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस, याद रखिए कॉन्टिन्यूअस है यानी कि वर्ब का फोर्थ फॉर्म रहा है, रही है, आ रहे तो कंटिन्यू चल रहा है, तो वर्ब का फोर्थ फॉर्म। और इसमें सिंस फोर लगते हैं, ये जो से आपने यूज़ किया ना, ये टाइम है, टाइम के लिए सिंस और फोर का यूज़ करते हैं, ठीक है। चलिए अब सेंटेंसेस में अपने आते हैं। आ जाते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट की तरफ। इसका स्ट्रक्चर तो मैंने यहाँ पर क्लियर किया, सब्जेक्ट वर्ब का फर्स्ट फॉर्म में एस ई एस ऑब्जेक्ट। ये तो हमारा पॉजिटिव सेंटेंस का स्ट्रक्चर है। अगर नेगेटिव बनाओगे तो सब्जेक्ट हो जाएगा, उसमें आपको यूज करने होंगे एक मिनट, उसमें आपको यूज़ करने होंगे डू या डज। ये तो मैंने किसके साथ लगेगा क्या, ये तो मैंने बताया है। उसके बाद not plus V one and object, ये स्ट्रक्चर आपका नेगेटिव है और इंट्रोगेटिव आएगा तो हेल्पिंग वर्ब आगे आ जाएगा, ठीक है। बस यही है हमारा स्ट्रक्चर। राम स्कूल जाता है, Ram goes to school. Ram क्या है, थर्ड पर्सन सिंगुलर है तो वर्ब का थ-, वर्ब में एस ई एस। अब एक याद रखिएगा, अगर आपका फर्स्ट पर्सन मतलब प्लूरल रहा, फर्स्ट पर्सन सिंगुलर या प्लूरल रहा तो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, और थर्ड पर्सन सिंगुलर रहा, मैंने बताया था ना थर्ड पर्सन सिंगुलर रहा तो उसमें वर्ब में आपको लगाने पड़ेंगे एस या ई एस, ठीक है। वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आपको लगाने होंगे एस या ई एस। तो गो में हम लोगों ने ई एस लगा दिया, रोम, राम गोज टू स्कूल। अगर यहाँ पे रहता मैं स्कूल जाती हूँ तो मैं बोलती आई गो टू स्कूल। यहाँ पे गोज ना लिखकर मैं गो लिखती, क्योंकि आई के साथ क्या लगते हैं, गो लगते हैं, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। ओके, नेक्स्ट है वह चाय नहीं पीता है, तो वह चाय नहीं पीता है, नहीं यानी कि नेगेटिव, नेगेटिव के लिए do does का यूज़ करना है। वह यानी कि ही, हम बोलेंगे ही, और ही यानी कि थर्ड पर्सन सिंगुलर के साथ डज लग रहा था तो हम बोलेंगे ही डज not. अब देखिए यहाँ पर आप ड्रिंक टी का यूज़ कर सकते हो, या तो आप यहाँ पर हैव टी का यूज़ कर सकते हो, पीने के लिए हैव का भी यूज़ किया जाता है, या फिर यहाँ पर आप टेक टी का यूज़ कर सकते हो। ये तीनों का मतलब ही हो गया पीना, आप किसी का भी यूज़ कर सकते हैं। He does not drink tea, he does not have tea, he does not take tea. Okay, क्या तुम मुझे जानते हो, डू यू नो मी, तुम यानी कि प्लूरल, उसके साथ हमने डू का यूज़ किया। डू यू नो मी, क्या तुम मुझे जानते हो। जब भी आप डू डज का यूज़ करोगे ना तो वी वन ही आएंगे, वर्ब का फिफ्थ फॉर्म आप यूज़ मत कीजिएगा। ओके, क्या वह कपड़े नहीं धोती है, किसी गर्ल की बात कर रहे हैं यानी कि डज का यूज़ करेंगे। हम बोलेंगे does she not wash cloth, wash clothes. क्या वो कपड़े नहीं धोती है, does she no, does she not wash cloth. Okay, next है मैं सेब खाता हूँ, ये सेंटेंस आप फ्रेम कीजिएगा और इसका आंसर कमेंट में दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है। अब हम आते हैं प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस। प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस यानी कि इस टेंस में कोई काम कंटिन्यू चलता है, है ना। इज एम आर प्रेजेंट है यानी कि इज एम आर, और कंटिन्यूअस में मैंने बताया था जब भी कोई काम कंटिन्यू चलेगा यानी कि वर्ब का फोर्थ फॉर्म लगाएंगे। मैं पढ़ रहा हूँ, I am reading, किसके साथ इज एम आर लगता है ये तो मैंने बता दिया है, ठीक है। मैं पढ़ रहा हूँ, I am reading, हम घर नहीं जा रहे हैं, नेगेटिव। नेगेटिव में कुछ नहीं करना, इज एम आर के बाद आपको नॉट का यूज कर देना, फिर वर्ब का फोर्थ फॉर्म आएगा। ओके, तो हम बोलेंगे we are Not, we are not going home. Going to home का यूज़ मत कीजिएगा, ये मैंने रिसेंट में very common mistakes in English के क्लास में मैंने ये चीज़ करवाया था। गोइंग टू होम नहीं होता है, going home. We are not going home मतलब हम घर नहीं जा रहे हैं। क्या राम पढ़ रहा है? राम थर्ड पर्सन सिंगुलर, उसके अकॉर्डिंग इसका यूज़ किया। Is Ram reading, क्या राम पढ़ रहा है? क्या तुम सोने नहीं जा रहे हो? इंट्रोगेटिव नेगेटिव, तो हम बोलेंगे are you not, are you not going to sleep, are you not going to sleep. क्या तुम सोने नहीं जा रहे हो? Are you not going to sleep. Go going, इसके साथ टू हमेशा आता है। देखिए टू स्लीप हमने यूज़ किया ना, टू हमेशा आता है लेकिन होम से पहले नहीं आता है, याद रखिएगा, ठीक है। श्याम लिख रहा है, ये सेंटेंस आप फ्रेम कीजिएगा और इसका आंसर कमेंट में दीजिएगा। चलिए आगे देखें। नेक्स्ट अब हम मूव करते हैं प्रेजेंट परफेक्ट की तरफ। मैंने बताया था ना परफेक्ट यानी कि परफेक्टली कोई काम खत्म हो चुका है, इसमें वर्ब की थर्ड फॉर्म लगती है, हैज have के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म, चाहे प्रेजेंट हो, पास्ट हो या फ्यूचर हो। परफेक्ट रहा यानी कि वर्ब की थर्ड फॉर्म, ठीक है। जैसे कि हमारा सेंटेंस है लता ने गाना गाया है। अब लता ने गाना गाया है यानी कि वो अभी जस्ट ये काम कंप्लीट किया है, लता ने ये काम अभी जस्ट कंप्लीट किया है यानी कि ये प्रेजेंट से रिलेट कर रहे हैं। हम बोलेंगे Lata has sung a song. ये तो आपकी सिचुएशन हिंदी वाले सेंटेंस तो यहाँ पर है, देख के हम समझ जा रहे हैं कि यहाँ पर हैज़ का यूज़ करना है, प्रेजेंट से रिलेट कर रहे हैं। लेकिन ये समझना कैसे, अपनी प्रैक्टिकल कॉन्वर्सेशन में कैसे समझना है, तो गाइस अगर आपने अभी जस्ट ये काम कंप्लीट किया ना तो वहाँ पर हैज़ have ही आप लगाइएगा। जस्ट आपने कंप्लीट किया और वो काम आप बता रहे हो कि मैंने ये किया है, तो वहाँ पर आप हैज़ have का यूज़ करोगे। ओके, वह अभी तक नहीं आया है, नहीं गया है, हैज़ have के बाद नॉट लगा देंगे अगर नेगेटिव रहा तो। वह अभी तक नहीं गया है, तो यहाँ पर अभी तक यानी कि येट का यूज़ किया गया है और नेगेटिव, तो हम बोलेंगे वह यानी कि ही, ही के साथ लगते हैं has, he has not, verb की थर्ड फॉर्म, गॉन और अभी तक यानी कि येट, वह अभी तक नहीं गया है, he, he has not gone yet. क्या तुम लिख चुके हो? हैव यू रिटन, यू के साथ हैव लगते हैं वर्ब की third form, have you written, क्या तुम लिख चुके हो? क्या उसने सहायता नहीं की है? उसने यानी कि हैज़, हम बोलेंगे क्या उसने सहायता नहीं की है, has he not helped, has he not helped, क्या उसने सहायता नहीं की है, हैज़ ही नॉट हेल्प्ड। मैं खाना खा चुकी हूँ, ये सेंटेंस आप फ्रेम कीजिएगा और इसका आंसर कमेंट में दीजिएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्या है, अब हम बात करते हैं प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस के। प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस यानी कि परफेक्ट यानी कि हैज़ हैव और कॉन्टिन्यूस यानी कि वर्ब का फोर्थ फॉर्म। हैज़ हैव के साथ एक एक्स्ट्रा वर्ड का यूज़ करना है, बिन का, ओके। उसके बाद वर्ब का फोर्थ फॉर्म आएगा। जैसे मैं तीन बजे से अपना ये पाठ याद कर रहा हूँ, कितने बजे से? तीन बजे से। अब मैं आपको ये क्लियर कर देती हूँ कि ये सिंस और फोर का क्या लफड़ा है।
ये सिंस फॉर बहुत कंफ्यूज करते हैं ना स्टूडेंट को, तो मैं आपके लिए आज ये कंफ्यूजन क्लियर कर देती हूँ। अगर आप एक फिक्स टाइम की बात करते हो, ठीक है, फिक्स टाइम जैसे तीन बजे, चार बजे, सोमवार 2005, छब्बीस तारीख को, यानी कि आप एक फिक्स टाइम बता रहे हो। अगर मैंने आपसे पूछा, अगर आप मुझसे आके पूछ रहे हो कि मैम आप कब से पढ़ा रही हो, तो मैं बोलूँगी मैं आठ बजे से पढ़ा रही हूँ। तो आपके मन में ये तुरंत आ गया ना तो कि मैम तो आठ बजे से पढ़ा रही है, यानी कि इसमें हम लगाएंगे सिंस, आठ बजे यानी कि सिंस। अगर आपने मुझसे पूछा कितने बजे पढ़ा रही हो, मैं बोल रही हूँ कि मैं कुछ आधा घंटा से पढ़ा रही हूँ, और अभी आपने टाइम नहीं देखा है कि कितने बज रहे हैं। अब मैं बता दूंगी कि मैं तीस मिनट से पढ़ा रही हूँ, तो आपको कैलकुलेशन करना पड़ेगा ना कि अभी कितने बज रहे हैं, तीस मिनट पहले कितने बज रहे थे, आपको सोचना पड़ सकता है। तो उस वाले सिचुएशन में आप फोर का यूज़ करोगे, ठीक है। थर्टी मिनट्स या दो दिन, पाँच साल, पाँच साल मैंने बोल दिया तो आप सो, सोचने लगोगे कि पाँच साल पहले कौन सा ईयर चल रहा था, है ना। तो इस वाले सिचुएशन में फोर, और एक एग्जैक्ट अगर मैंने टाइम बता दिया तो वहाँ पर लगाएंगे सिंस। ओके, तो मैं तीन बजे से पाठ याद करूँ, तीन बजे मैंने एक फिक्स टाइम बता दिया, यानी कि since I have been learning my lesson since three o'clock. Okay, अब ये सेंटेंस आप फ्रेम करो, समझ में आ जाएगा। वह दो घंटे से क्रिकेट खेल रहा है, तो हम ये सेंटेंस को कैसे बोलेंगे, हम बोलेंगे he has been playing, he has been playing, क्या खेल रहा है, क्रिकेट खेल रहा है। He has been playing cricket कब से, दो घंटे से, यानी कि दो घंटे पहले कितने बज रहे थे, सोचना पड़ सकता है ना, यानी कि फोर, फोर टू आवर्स। तो हमारा सेंटेंस फ्रेम हो गया, he has been playing cricket for two hours. Okay, वह एक बजे से न-, नदी में स्नान कर रहे, ये सेंटेंस आप फ्रेम कीजिएगा और इसका आंसर कमेंट में दीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इसी के साथ हम लोगों ने प्रेजेंट कर लिया है कंप्लीट, और अब हम मूव करते हैं पास्ट की तरफ। ओके, पास्ट का पहले स्ट्रक्चर समझते हैं, फिर सेंटेंसेस बनाएंगे। जैसे इंडेफिनेट होते हैं, कॉन्टिन्यूस होते हैं, परफेक्ट होते हैं एंड परफेक्ट कॉन्टिन्यूस होते हैं। इंडेफिनेट यानी कि आ ई ए वाला साउंड आएगा, जैसे वह गया, वह खाया, वह पिया, वह सोया, यानी कि आ ई ए पे आपका सेंटेंस एंड हो जाएगा। पास्ट में आपने कोई काम किया, आ, मैं पढ़ी, ई, वो गए, ए, है ना, साउंड आता है, इसी पे साउंड खत्म हो जाता है। तो सब्जेक्ट वर्ब का सेकंड फॉर्म ऑब्जेक्ट, सिंपली ये सब सेंटेंस को फ्रेम कर देने हैं, यही स्ट्रक्चर से फ्रेम करने हैं। ओके, कॉन्टिन्यूस यानी कि जैसे मैंने बताया था कोई काम कंटिन्यू रहेगा, रहा था, रही थी। इसमें is M R, present में is M R थे और पास्ट में वॉज वर आ जाएंगे और वर्ब का फोर्थ फॉर्म का फोर्थ फॉर्म ही रहेगा। परफेक्ट यानी कि परफेक्टली खत्म हो चुका था, चुका था, दिया था, लिया था, ली थी, दी थी, गया था, खाया था, पिया था, मतलब पास्ट में कोई काम खत्म किया था पास्ट में। तो subject had plus V three. Okay, perfect परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस यानी कि पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में से रहा था, से रही थी, मतलब पास्ट में कोई काम आपने स्टार्ट किया था, पास्ट में कोई काम खत्म हो गया था, पास्ट में भी कंटिन्यू चल भी रहा था, पास्ट की आप बात बता रहे हो। तो सब्जेक्ट हैड बीन वर्ब का फोर्थ फॉर्म सिंस फोर, ये तो परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस ज़्यादा, पास्ट के परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस ज़्यादा यूज़ नहीं किए जाते हैं, फिर भी मैं आपको सारे क्लियर करवाऊंगी, कोई डाउट नहीं रखूंगी, ठीक है। तो हम सबसे पहले बात करते हैं present, past indefinite. Past indefinite का अफर्मेटिव सेंटेंस तो इस तरह से बनाएंगे, सब्जेक्ट we through we to और ऑब्जेक्ट we to यानी कि वर्ब का सेकेंड फॉर्म। लेकिन अगर नेगेटिव इंट्रोगेटिव रहा तो कैसे बनाएंगे, तो नेगेटिव में सब्जेक्ट और इसमें यूज करेंगे डिड नॉट प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। ओके, जब आप डिड नॉट का यूज कर दोगे तो we to आपका we one में बदल जाएगा, याद रखिएगा ये सब चीजें, ठीक है। जैसे तुमने एक पत्र लिखा, you wrote a letter, affirmative sentence, तो ये है राइट का second form wrote, you wrote a letter. उसने सच नहीं बोला, उसने सच नहीं बोला नेगेटिव, तो हम क्या बोलेंगे, उसने यानी कि ही, और सभी सब्जेक्ट के साथ डिड लगते हैं, ठीक है। He did not speak, verb का first form, he did not speak the truth, उसने सच नहीं बोला, he did not speak the truth. क्या राजू ने झूठ बोला, डिड राज, क्या राज ने झूठ बोला, did Raj tell a lie, तो डिड हमने यूज कर दिया, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म हमने यूज कर दिया, ठीक है। क्या वो बाजार नहीं गई, क्या वो बाजार नहीं गई, तो हम बोलेंगे did she not, did she not go to the market, क्या वो बाजार नहीं गई, तो हम बोलेंगे did she not go to the market. तो यहाँ पर आपने शी के बाद नॉट यानी कि वर्ब का फर्स्ट फॉर्म के बाद आपने नॉट का यूज किया, ठीक है। मैंने उसे एक पुस्तक दी, ये सेंटेंस आप फ्रेम कीजिएगा और इसका आंसर कमेंट में दीजिएगा, ओके। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्या हमारे। तो गाइस अब हमारा नेक्स्ट है past continuous tense. Past continuous जैसे आपने प्रेजेंट सीखा, बिल्कुल पास्ट, आपने चार टेंसेस सीख लिया, चार नहीं मान आपने Past Tense, Past Tense सीखा, present indefinite, present continuous, present perfect और प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस और पास्ट सिंपल। ये पांच टेंसेस अगर आपने सीख लिया ना, मतलब आपने सारे ग्रामर सीख लिए, टेंस के सारे रूल सीख लिए, क्योंकि आपने प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में नोटिस किया होगा कि is M R plus verb का फोर्थ फॉर्म था, है ना। तो पास्ट में भी तो कुछ नहीं है, is M R को रिप्लेस कर वॉज वर लगा दिए, वर्ब का फोर्थ फॉर्म का फोर्थ फॉर्म है, नेगेटिव बनाएंगे तो यहाँ नॉट, यानी कि सेम रूल अप्लाई होगा, सेम रूल अप्लाई होगा, बस वहां पर है, मतलब प्रेजेंट की बात करें तो, तो इज एम आर, पास्ट की बात करेंगे तो वॉज वर, बाकी स्ट्रक्चर वैसे ही रहेगा। वह पत्र लिख रहा था, he was writing a letter, okay.
Was were plus verb का फोर्थ फॉर्म। हम आपको नहीं बुला रहे थे तो हम क्या बोलेंगे? हम बोलेंगे we were not, we were not calling you, we were not calling you. हम आपको नहीं बुला रहे थे, we were not calling you. क्या तुम कानपुर जा रहे थे? Were you going to Kanpur, were you going to Kanpur, क्या तुम कानपुर जा रहे थे? क्या तुम, अ, क्या तुम उसे नहीं पीट रहे थे? तो हम क्या बोलेंगे? क्या तुम उसे नहीं पीट रहे थे? Were you not beating him, were you not beating him, क्या तुम उसे नहीं पीट रहे थे? Were you not beating him. वह अंग्रेजी सीख रहा था, ये सेंटेंस आप फ्रेम कीजिएगा और इसका आंसर कमेंट में दीजिएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं पास्ट परफेक्ट की। पास्ट परफेक्ट का मतलब हो गया, आ, जैसे आपने प्रेजेंट परफेक्ट में हैज है प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाया था, तो यहाँ पर पास्ट में आपको हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाना है। आ, यहाँ जो मैं आपको रूल बता रही हूँ ना, ये बिल्कुल बेसिक है। अगर आपको एडवांस सीखना है ना, तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में पास्ट परफेक्ट के एडवांस यूजेस सिखाऊंगी। इस तरीके से बिल्कुल बेसिक। अभी आप इंग्लिश बोलने की शुरुआत कर रहे हो, इसीलिए मैं आपको ये सेंटेंसेस दे रही हूँ, वरना ये सेंटेंसेस आपके काम नहीं आएंगे। ठीक है, फिर भी मैं आपको बता दे रही हूँ क्योंकि आप स्टार्टिंग कर रहे हो तो आपके लिए ये जानना ज़रूरी है। जैसे राम विद्यालय जा चुका था, Ram had gone to school. Okay, मेरी बहन खाना नहीं पका चुकी थी, तो हम बोलेंगे my sister. यहाँ पे मैंने बस ये समझाने की कोशिश की है कहाँ पर आपको हेल्पिंग वर्ब लगाने, कैसे मेन वर्ब लगाने, बस मैं ये आपको समझा रही हूँ। बाकी अगर आपको पास्ट परफेक्ट सीखना है तो मैं अपने बहुत सारी वीडियो बना रखा है, वो आप देख सकते हो। ठीक है, तो my sister had not cooked food, मेरी बहन खाना नहीं पका चुकी थी। क्या आपने अपना काम पूरा कर लिया था? ये सेंटेंस आप फ्रेम कीजिएगा और इसका आंसर कमेंट में दीजिएगा। चलिए आगे बढ़े। नेक्स्ट है हमारा है past perfect continuous tense. Past perfect continuous tense का मतलब होता है जैसे आपने प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस बनाता है हैज है बिन प्लस वर्ब का फोर्थ फॉर्म, वैसे पास्ट है हैड बीन प्लस वर्ब का फोर्थ फॉर्म। कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर है, सिंस फोर बिल्कुल वैसे ही लगेंगे। ओके, वह सुबह से पढ़ रहा था तो हम बोलेंगे he had been reading since morning. मैं दो घंटे से टहल रहा था तो हम बोलेंगे I had been, I had been walking. टहलना यानी कि वॉक करना, I had been walking दो घंटा यानी कि फोर, फॉर टू आवर्स। तो हमारा सेंटेंस फ्रेम हो गया I had been walking for two hours. वह तीन बजे से कमरा साफ कर रही थी, ये सेंटेंस आप फ्रेम कीजिएगा और उसका आंसर कमेंट में दीजिएगा। सिंस फोर ध्यान से लगाओगे, ठीक है आप।
नेक्स्ट अब हम मूव करते हैं Future Tense की तरफ। Future Tense का मतलब होता है, इसमें क्या है, तीन, मतलब भविष्य में, आने वाले भविष्य की बात अब हम कर रहे हैं। Indefinite, continuous, perfect, perfect continuous. Indefinite में क्या आते हैं, इसकी हिंदी आइडेंटिफिकेशन होती है गा गे गी। कॉन्टिन्यूअस की हिंदी आइडेंटिफिकेशन होती है रहा होगा, रही होगी। और परफेक्ट की हिंदी आइडेंटिफिकेशन होती है चुका होगा, दिया होगा, लिया होगा, ली होगी, दी होगी, ठीक है। और परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस की होती है से रहा होगा, से रही होगी। अब एक चीज़ आप ध्यान दीजिएगा, इसमें कुछ भी नहीं है। फ्यूचर इंडेफिनिट में सब्जेक्ट will plus verb का first, first form, future continuous में subject will be plus verb का फोर्थ फॉर्म, और परफेक्ट में subject will have plus verb का थर्ड फॉर्म, और परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में subject will have been plus verb का फोर्थ फॉर्म। सिंस यूज नहीं होता, यहाँ फ्रॉम यूज होता है, फ्रॉम और फॉर। ओके, चलिए आगे मैं बताती हूँ एग्जाम्पल के through. Future indefinite, future indefinite का स्ट्रक्चर तो आपने पढ़ लिया, वह स्कूल जाएगा। इसकी हिंदी आइडेंटिफिकेशन गा गे गी। रूल एकदम सिंपल है, सब्जेक्ट will plus verb का फर्स्ट फॉर्म ऑब्जेक्ट, सभी सब्जेक्ट के साथ विल, शैल का यूज नहीं होता है। ओके, तो कोई स्टूडेंट ये नहीं बोलेंगे कि मैम आपने शैल का यूज क्यों नहीं किया, क्योंकि शैल अब यूज नहीं होता है मॉडर्न इंग्लिश में, याद रखिएगा। वह स्कूल नहीं, वह स्कूल जाएगा, he will go to school. वह घर नहीं जाएगा, वह घर नहीं जाएगा तो हम बोलेंगे he will not go home. वह घर नहीं जाएगा, he will not go home. क्या तुम दिल्ली जाओगे, will you go to Delhi, will you go to Delhi, क्या तुम दिल्ली जाओगे। क्या मुकेश गाना नहीं गाएगा, तो हम क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे will, will Mukesh, will Mukesh not sing a song, will Mukesh not sing a song. क्या मुकेश गाना गाएगा, will Mukesh not sing a song. हम हॉकी खेलेंगे, ये सेंटेंस आप फ्रेम कीजिएगा, ठीक है। ये जैसे आपने प्रेजेंट, अ, सीखा ना, वैसे ही सारे ये इजी इजी है, ठीक है। फ्यूचर कॉन्टिन्यूस तो बिल्कुल सेम है, जैसे आपने प्रेजेंट और पास्ट सीखा, बिल्कुल फ्यूचर भी सेम है। सब्जेक्ट will be verb का फोर्थ फॉर्म। तुम पत्र लिख रहे होगे, मतलब आने वाले समय में आप ये काम कर रहे होगे, कर नहीं रहे हैं, कर रहे होगे आप, ठीक है। तुम पत्र लिख रहे होगे, you will be writing a letter, मतलब मैं आपको पत्र लिखना सिखा रही हूँ, तो मैं बोलूँगी कि आने वाले समय में आप पत्र लिख रहे होंगे, यानी कि फ्यूचर की बात कर रहे हैं, तो विल बी प्लस वर्ब का फोर्थ फॉर्म। राघव खेल नहीं रहा होगा, राघव नहीं खेल रहा होगा, तो हम बोलेंगे राघव विल नॉट. अब यहाँ पर थोड़ा मैं आपको क्लियर कर दूंगी, will not be playing, अब यहाँ पर विल भी तो आपने यूज़ कर दिया, लेकिन नॉट कैसे यूज़ होगा? तो गाइज जब आप नेगेटिव की बात करोगे तो will be के बीच में आपका नॉट आएगा। ओके, जैसे will be के बीच में हमने नॉट का यूज़ किया, याद रखिएगा, ठीक है। क्या रंजना गाना गा रही है? Will Ranjana be singing a song. Will हमने यूज़ किया, फिर रंजना, उसके बाद बी। Will be साथ में यूज़ मत कीजिएगा स्टार्टिंग में, वरना सेंटेंस रॉन्ग हो जाएंगे। याद रखिएगा सब्जेक्ट, फिर पहले हेल्पिंग वर्ब, फिर सब्जेक्ट, उसके बाद ही बी का यूज़ कीजिएगा। ओके, अगर यहाँ पर नॉट रहता तो हम कैसे बोलते, जैसे कि क्या हम सामान नहीं खरीद रहे होंगे, तो हम ये सेंटेंस को ऐसे बोलते, will we not be buying, buying the goods, the goods, यानी कि सामान, गुड नहीं गुड्स, सामान। तो यहाँ पे हमने नॉट का यूज़ कैसे किया, सब्जेक्ट और बी के बीच में हमने नॉट का यूज़ किया, ठीक है। वह स्कूल जा रहा होगा, ये सेंटेंस आप फ्रेम कीजिएगा। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्या हमारे। अब हम बढ़ जाते हैं फ्यूचर परफेक्ट की तरफ। फ्यूचर परफेक्ट भी बहुत ही आसान होते हैं गाइस। जैसे कि आ, हमारा स्ट्रक्चर रहेगा subject will have plus verb की थर्ड फॉर्म। राम विद्यालय जा चुका होगा, राम विद्यालय जा चुका है होगा, यानी कि वो गया नहीं है, जा चुका होगा, तो हम बोलेंगे Ram will have gone to school. तो will have के बाद हमने वर्ब की क्या लगा दी, थर्ड फॉर्म। पिताजी अखबार पढ़ चुके होंगे, तो हम बोलेंगे father, father will have, father will have, और will have के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म यानी कि रेड the newspaper, newspaper. आप बोलोगे मैम आपने रीड लिखा है और आप रेड बोल रहे हो, तो गाइज रीड जो ऐसा एक वर्ड है ना, इसका तीनों फॉर्म, तीनों फॉर्म बिल्कुल सेम होता है, लेकिन इसकी प्रोनाउंसिएशन अलग हो जाती है। फर्स्ट फॉर्म में हम इसे रीड बोलते हैं, लेकिन सेकंड और थर्ड फॉर्म में हम इसे रेड बोलते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। फर्स्ट फॉर्म में इसे आप रीड बोलोगे, लेकिन सेकंड और थर्ड फॉर्म जैसे होगा आप यहाँ पर रेड का यूज़ करोगे। मैं घर जा चुका हूँ, ये सेंटेंस आप फ्रेम कीजिएगा और इसका आंसर कमेंट में दीजिएगा। ओके, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्या है हमारा, नेक्स्ट हमारा है फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूस। यहाँ पर मैं आपको सिंस और फोर में थोड़ा क्लियर कर देती हूँ। देखिए हमने प्रेजेंट में क्या यूज़ किया था, सिंस और फोर का यूज़ किया था, है ना, सिंस फोर का यूज़ किया था प्रेजेंट में भी और पास्ट में भी, दोनों में हम लोगों ने सिंस फोर का यूज़ किया। लेकिन बात आ जाती है जब फ्यूचर की, तो फ्यूचर में सिंस का यूज़ ना करके हम फ्रॉम का यूज़ करते हैं और फोर का यूज़ करते हैं।
ठीक है, जहाँ पे आप सिंस का यूज़ करो ना, वही सिचुएशन में हम फ्रॉम का यूज़ करते हैं। सेम सिचुएशन में सिंस का यूज़ मत कीजिएगा। आप बोलोगे मैम सिंस का यूज़ कर देंगे तो क्या गलत हो जाएगा? जी बिल्कुल गलत हो जाएगा, तो आप ऐसी गलती बिल्कुल भी मत करना। ओके, चलिए सेंटेंसेस देखते हैं। वह दो घंटे तक पढ़ता रहेगा। अब देखिए एक चीज़ और मैं आपको क्लियर कर दूं, जनरली तक अगर घंटे की बात करो, यानी कि ये कोई डेफिनेट टाइम नहीं, एग्जैक्ट टाइम नहीं है, तो हमने फोर का यूज़ कर दिया, he will have reading four hours. लेकिन ये जो से है ना, फ्रॉम है ना, इसका यूज़ से के सेंस में किया जाता है, राइट, कि वो दो वो दो बजे से पढ़ रही है, तीन बजे से पढ़ रही है, लेकिन बात आ जाती है तक, ठीक है, तक आ जाएगा ना तो फ्रॉम की जगह बाय का यूज़ करोगे। प्रेजेंट और पास्ट में सिंस का यूज़ होता है और फ्यूचर में फ्रॉम का यूज़ होता है अगर से आया तो, लेकिन अगर तक आ जाता है तो बाय का यूज़ करेंगे। जैसे मैं तीन बजे तक अपना पाठ याद करूंगा तो हम बोलेंगे मैं यानी कि I, I will have, I will have been learning, I will have been learning my lesson, my lesson. कब तक? तीन बजे तक, यानी कि यहाँ पर आपने तक वर्ड यूज कर दिया, यानी कि by three o'clock, by three o'clock. यहाँ पर आता है कि मैं तीन बजे से ही अपना पाठ याद करता रहूंगा, तो आप बोलते I will have been learning my lesson from three o'clock. Okay, Shyam दो घंटे तक कमरा साफ करेगा, करता रहेगा, ये सेंटेंस आप फ्रेम कीजिएगा और इसका आंसर कमेंट में दीजिएगा। तो गाइस ये थी आज की हमारी पूरी क्लास, ये हमने ट्वेल्व टेंसेस सीखा और यहाँ जो आपको दिख रहा है ये आपका होमवर्क रहेगा। इस सेंटेंसेस जितने आपको दिख रहे हैं ये सारे सेंटेंसेस मैंने टेंसेस के हिसाब से लिया है। इसे अगर आप फ्रेम कर लेते हो यानी कि आपको टेंसेस समझ में आ गया, फिर आपको ये सेंटेंसेस फ्रेम करने के बाद आपको कुछ बोल बोल के सेंटेंसेस को प्रैक्टिस करने होंगे, फिर आप लाजवाब की अंग्रेजी बोल पाओगे। तो गाइस यही थी आज की हमारी क्लास। क्लास आपको कैसे लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर कीजिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और मेरे पढ़ाने का तरीका आपको पसंद आया तो सब्सक्राइब कर आने वाले बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि रोज़ आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलती रहेगी। मिलते हैं नेक्स्ट ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ, तब तक के लिए कीप लर्निंग।